स्टूडेंट्स, आज हम लोग मनोवैज्ञानिक जांच की सीमाएं, लिमिटेशन ऑफ साइकोलॉजिकल इंक्वायरी पढ़ेंगे। चूँकि मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन करता है और यह प्राकृतिक विज्ञानों या जैविक विज्ञानों की तरह मनोवैज्ञानिक जांच या मापनों का प्रयोग करता है। यह व्यक्तियों के गुणों या योग्यताओं का मापन करके विभिन्न समस्याओं का समाधान करता है, जिससे व्यक्ति, समाज तथा राष्ट्र को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से लाभ प्राप्त होता है। लेकिन मनोविज्ञान में जो मापन होता है या मेजरमेंट होता है, वह अन्य प्राकृतिक विज्ञानों की तरह होने वाले मापन की तुलना में कम वैज्ञानिक होते हैं। इसका कारण यह है कि मनोवैज्ञानिक माप की कुछ अपनी समस्याएं या सीमाएं, जिन्हें लिमिटेशन कहते हैं, होती हैं, जिससे मापन पूरी तरह से वैज्ञानिक नहीं हो पाता है। तो आज हम इन्हीं लिमिटेशंस की चर्चा करेंगे। तो इसमें पहला है, मापन की इकाई निश्चित नहीं होती, अनसर्टन यूनिट ऑफ मेजरमेंट। मनोवैज्ञानिक मापन में मापन की इकाई निश्चित नहीं होती है, जबकि भौतिक मापन में मापन की इकाई निश्चित होती है। साथ ही साथ मनोवैज्ञानिक मापन में मापन के दौरान उसमें स्पष्ट परिवर्तन होते हैं, जबकि भौतिक मापन में पूरे मापन के दौरान एक समान स्थिरता बनी होती है। जैसे भौतिक मापन में किसी वस्तु के वजन को किलोग्राम में या उसकी लंबाई को इंच में मापन किया जाए तो मापन की इकाई का प्रयोग चाहे किसी भी समय में या किसी भी जगह पर क्यों न किया जाए, इसका अर्थ बिल्कुल एक समान होगा। इसमें किसी तरह के परिवर्तन की कोई गुंजाइश नहीं होगी। परंतु यदि कोई शोधकर्ता या मनोवैज्ञानिक किसी व्यक्ति के बुद्धि का मापन करे तो यहाँ मापन की कोई निश्चित इकाई नहीं होगी। कोई शोधकर्ता कोई अमूर्त चिंतन की योग्यता एबिलिटी फॉर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग के रूप में मापना चाहेगा, तो कोई सीखने की योग्यता यानी लर्निंग एबिलिटी के रूप में बुद्धि की मापन करना चाहेगा। अतः ये सारी इकाइयाँ स्वयं ही मापन के दौरान परिवर्तित होती रहती हैं। तो यह एक महत्वपूर्ण समस्या है। दूसरा, कोई वास्तविक शून्य बिंदु नहीं, lack of true zero point. जिस प्रकार भौतिक मापन में एक वास्तविक शून्य बिंदु होता है, वैसा मनोवैज्ञानिक मापन में कोई वास्तविक शून्य बिंदु नहीं होता है। जैसे यदि हम मकान की लंबाई का मापन करना चाहते हैं तो मापन शून्य से शुरू कर सकते हैं। यह मापन और यह कह सकते हैं कि यह मकान 20 फीट लंबी है। ऐसे ही ट्वेल्थ के किसी स्टूडेंट का मनोविज्ञान में शून्य अंक आता है तो इसका मतलब हुआ कि इस छात्र को मनोविज्ञान का ज्ञान शून्य है। लेकिन नहीं, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यह एक मनोवैज्ञानिक मापन है जिसमें प्राप्त शून्य वास्तविक शून्य नहीं होता। इसका मतलब यह हुआ कि भौतिक मापन में एक वास्तविक शून्य बिंदु होता है, जबकि मनोवैज्ञानिक मापन में एक मनमाना शून्य बिंदु होता है। नेक्स्ट पॉइंट, प्रत्यक्ष मापन नहीं, लैक ऑफ डायरेक्ट मेजरमेंट। जहां भौतिक मापन प्रत्यक्ष होता है, वहीं मनोवैज्ञानिक मापन परोक्ष होता है, यानी इनडायरेक्ट होता है। जैसे यदि कोई व्यक्ति किसी दीवार की लंबाई मापना चाहता है तो इंची टेप से मापन कर लेता है और कहता है कि दीवार दीवार की लंबाई पंद्रह फीट है, लेकिन मनोवैज्ञानिक मापन प्रत्यक्ष संभव नहीं हो पाता। इसलिए मनोवैज्ञानिक परोक्ष मापन के लिए बाध्य होते हैं, जैसे बुद्धि, मनोवृत्ति आदि। इसे खुली आंखों या यंत्रों की सहायता से देखा नहीं जा सकता है। केवल व्यक्ति के व्यवहारों या रेस्पॉन्स के माध्यम से ही इसके बारे में एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, परिशुद्धता तथा पूर्ण पूर्वानुमान का अभाव, lack of accuracy and prediction. मनोवैज्ञानिक मापन में परिशुद्धता कम होती है तथा उसमें पूर्वानुमान से संभावित संबंधित कठिनाई पाई जाती है, जबकि भौतिक मापन में ऐसा नहीं होता है। इसमें मापन की परिशुद्धता अधिक होती है तथा पूर्वानुमान भी अधिक विश्वास के साथ किया जाता है। जैसे बुद्धि मापन का क्रियान्वयन के बाद राम की बुद्धि 60 अंक और श्याम की बुद्धि 120 आया तो इस आधार पर ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि श्याम की बुद्धि राम की बुद्धि से दुगुनी है, क्योंकि यह मापन परिशुद्ध नहीं है। साथ ही साथ इसमें कोई वास्तविक शून्य बिंदु भी नहीं है। लेकिन मान लिया जाए कि एक पुस्तक 200 पृष्ठों की है तथा दूसरी पुस्तक 400 पृष्ठों की है, ऐसी स्थिति में विश्वास के साथ यह कहा जा सकता है कि दूसरी पुस्तक की मोटाई पहली पुस्तक की मोटाई से दुगुनी है। इसका कारण मापन की परिशुद्धता तथा मापन में एक वास्तविक शून्य बिंदु का होना है। अतः मनोवैज्ञानिक मापन के आधार पर पूर्वानुमान करना उतना सही नहीं हो पाता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि मनोवैज्ञानिक मापन की अपनी कुछ सीमाएँ हैं जिनके कारण इसे भौतिक मापन से अलग समझा जाता है। Okay students, that's all, thank you.